एक बार फिर से मेरे Niyojit teacher news 2.0 में आप सभी शिक्षक साथियों का स्वागत है। आज के इस वीडियो में हम जानेंगे ऐच्छिक स्थानांतरण के लिए पत्र देने तथा अपना सहमति देने के लिए प्रमाण पत्र देने के लिए आदेश हुआ है जारी। तो पूरी जानकारी के लिए वीडियो को अंत तक जरूर देखें। उससे पहले मेरे चैनल को अभी तक सब्सक्राइब नहीं किया है तो कृपया चैनल को सब्सक्राइब कर ले और बेल आइकन को प्रेस कर दे ताकि आने वाले हर एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिले सबसे पहले आपको। तो आइए देखते हैं वीडियो को विस्तार से। जैसा कि आप स्क्रीन पर देख रहे हैं, आवश्यक सूचना। बिहार प्रखंड अंतर्गत कार्यरत प्रखंड शिक्षक शिक्षिकाओं को सूचित किया जाता है कि विद्यालय के शैक्षणिक माहौल में सुधार हेतु छात्रहीन एवं शिक्षा हित को मद्देनजर रखते हुए प्रखंड शिक्षकों को ऐच्छिक स्थानांतरण बिहार पंचायत नगर प्रारंभिक शिक्षक नियोजन नियमावली के तहत किया जाएगा। एक इच्छुक शिक्षक शिक्षिका अपना आवेदन पत्र सह सहमति पत्र तीस ग्यारह दो हज़ार बाईस तक अधोहस्ताक्षरी कार्यालय में प्रतिनियुक्त श्री राकेश कुमार के पास जमा कराना सुनिश्चित करें। तो इस तरह का आदेश जारी किया गया है। सचिव प्रखंड नियोजन इकाई सह पंचायती राज पदाधिकारी परिहार के लिए है। सीतामढ़ी जिला में ये परिहार प्रखंड है। इसके लिए मैं आपको आवेदन भी दिखा दे रहा हूँ, सहमति पत्र जो सहमति देना है उसका। देखिए, यह आपको सहमति पत्र आवेदन पत्र है, इसमें दिया हुआ है। सबसे पहले आपको यहाँ पर आप देख रहे हैं ऐच्छिक स्थानांतरण के संबंध में उपयुक्त विषय कहना है कि मैं अपना नाम प्रखंड शिक्षिका शिक्षक बेसिक ग्रेड स्नातक ग्रेड मध्य विद्यालय अपना विद्यालय का नाम देना है। परिहार में नियमित रूप से कार्यरत हूँ। मैं बिहार पंचायत नगर प्रारंभिक शिक्षक नियोजन नियमावली के तहत ऐच्छिक स्थानांतरण कराना चाहती हूँ चाहता हूँ। मेरा व्यक्तिगत विवरणी निम्नलिखित है। जन्म तिथि देना है, विद्यालय का नाम देना है, शिक्षण शिक्षण का विषय देना है, नियोजन के समय विद्यालय का नाम देना है कि आप किस विद्यालय में नियोजन आपका हुआ था, पिता का नाम, योगदान तिथि, शिक्षक का कोटि बेसिक या स्नातक, स्थानांतरण हेतु सहमति देने वाले विद्यालय का नाम। आपको तीन ऑप्शन देना है कि किस विद्यालय में अपना स्थानांतरण ऐच्छिक स्थानांतरण कराना चाहते हैं। अतः अनुरोध है कि मेरे ऐच्छिक स्थानांतरण मेरे सहमति दिए गए तीन विद्यालयों में से किसी एक में करने की कृपा की जाए। तो इस तरह शिक्षकों का स्थानांतरण के लिए सहमति पत्र देने के लिए आदेश हुआ है जारी। तो वीडियो में इतना ही। वीडियो में लास्ट तक बने रहने के लिए धन्यवाद। वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें, वीडियो को एक लाइक अवश्य करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें इस तरह का लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए।